हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बना रही हूँ मैं शक्कर पारे की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक परात में मैंने एक कटोरा मैदा और आटा मिक्स करके डाल रखा है और मैंने थोड़ा सा उसमें घी ऐड कर लिया है, आधे से कम कटोरे में, और उतना ही मैंने दूध भी ऐड किया है। और अब मैं इन सबको अच्छे से एक बार मिक्स मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करके एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लूँगी। और यहाँ पे मैंने सॉफ्ट सा डो तैयार करके रेडी कर लिया है। और अब मैं इसको पाँच से दस मिनट के के लिए मैं इसको रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी ढक्कन लगा के। और यहाँ पे मैंने एक बर्तन ले रखा है, उसमें मैंने एक कटोरा चीनी, एक कटोरा पानी लेके इसको गैस पे मैंने बॉयल होने के लिए छोड़ दिया है। और यहाँ पे मेरा आटा बिल्कुल रेडी हो चुका था। इसको मैं अब रोटी से बड़ा साइज़ का बेल के रेडी कर लूँगी। यहाँ पे मैंने रोटी को बेल के रेडी कर लिया है। और यहाँ पे मैंने चाशनी में थोड़े से केसर के धागे ऐड कर लिए हैं। और अब ये मैं यहाँ पे रोटी में कट लगा लूँगी। लंबे लंबे स्लाइस में काट लिए हैं मैंने ये सब। ये देख सकते हैं, काट के मैंने इनको रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सबको स्क्वायर साइज़ में काट के रेडी कर लिया है और यहाँ पे मेरी चाशनी बन के तैयार हो चुकी है। इसको मैंने साइड पे रख लिया है और यहाँ पे कढ़ाई पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल गरम हो चुका था। अब थोड़े थोड़े करके मैं इनको सारे इनको तल लूँगी। शक्कर पारे को सबको अच्छे से तल लूँगी और मैं इनके साइड चेंज करते हुए तल लूँगी। इनको सबको अच्छे से फ्राई करूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक, नहीं तो ये कच्चे भी रह सकते हैं। और यहाँ पे मैंने सारे तल के रेडी कर लिए हैं और मैंने इनको सबको एक प्लेट में निकाल निकाल लिए हैं। और अब मैं इनको सबको चाशनी में डाल के इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, चाशनी में डुबो लूँगी। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरी शक्कर पारे की रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी अच्छी है एंड कितनी जूसी बनके तैयार हुई है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।